एक तरफ जहां NDA में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बयानों के कारण घमासान मची हुई है और इस बात का कयास लगने लगा है कि भारतीय जनता पार्टी के नेता जिस तरीके से बयान दे रहे हैं, जिस तरीके से नीतीश कुमार के खिलाफ बयानबाजी चल रही है, नीतीश कुमार पाला बदल सकते हैं। और ठीक ऐसे बीच में राष्ट्रीय जनता दल के एक विधायक ने ये दावा कर दिया है कि नीतीश कुमार जल्दी ही पाला बदलेंगे। अब वो विधायक जी कौन है, उनका दावा कितना सही हो सकता है और फिर उन्होंने क्या दावा किया है, हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं पप्पू सिंह। एक तरफ जहां NDA में भारतीय जनता पार्टी के बड़े-बड़े नेता कई तरह के बयान दे चुके हैं, जिस बात से इस बात का कयास लगाया जाने लगा है कि वो लोग नीतीश कुमार को साइडलाइन कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अब आरजेडी के एक विधायक जिनका नाम भाई वीरेंद्र यादव है, उन्होंने एक ऐसा दावा कर दिया है जिससे भारतीय जनता पार्टी की न सिर्फ मुश्किलें बढ़ेंगी बल्कि NDA टूटने का खतरा बढ़ जाएगा। राष्ट्रीय जनता दल के विधायक भाई वीरेंद्र यादव ने इस बात का दावा कर दिया है कि नीतीश कुमार जल्द ही पाला बदलने वाले हैं। उन्होंने ये दावा कर दिया है कि नीतीश कुमार जल्दी ही भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़ देंगे, भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़ देंगे। और उसके बाद इस बात की चर्चा तेज हो गई है कि क्या नीतीश कुमार फिर से पलटी मारेंगे और पलटी मार करके फिर से राजद के साथ चले जाएंगे और फिर बिहार में एक बार सरकार बदल जाएगी। लेकिन इस बात को समझ लीजिए आप कि एक तरफ जहां NDA के बड़े-बड़े नेता अपनी बयानों के कारण सुर्खियों में हैं और लगातार उनके बयानों के बाद इस बात की चर्चा हो रही है कि कहीं ना कहीं वो लोग नीतीश कुमार को साइडलाइन कर रहे हैं, और ऐसे में राष्ट्रीय जनता दल के एक नेता का ये बयान आना क्या साबित करता है, आप समझ लीजिए कि राष्ट्रीय जनता दल जो है लोकसभा चुनाव के समय से ही इस बात का दावा कर चुक करती है कि नीतीश कुमार जो है चुनाव के बाद वापस आ जाएंगे। चुनाव बीत चुका है, केंद्र में सरकार बन चुकी है, शपथ ग्रहण हो चुका है, मंत्री पद दिया जा चुका है, उसके बाद भी अब आरजेडी का दावा जो है वो कम नहीं हो रहा है, बल्कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के जिस तरीके से बयान आ रहे हैं, उन बयानों के बाद राष्ट्रीय जनता दल के नेता का ये बयान आना इस बात की ओर इंगित करता है कि शायद ऐसा कुछ हो भी सकता है। अब आप समझिए कि ये क्यों हो सकता है कि एक तरफ तो भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं वो नीतीश कुमार का नाम नहीं ले रहे हैं, दूसरी तरफ उनके खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं और कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के कई नेता हैं जो इस बात का बयान दे चुके हैं कि 2025 के बिहार विधानसभा चुनाव के समय भारतीय जनता पार्टी को किंग मेकर की भूमिका में होना चाहिए और NDA जो है भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में विधानसभा चुनाव लड़े। और दूसरी तरफ राष्ट्रीय जनता दल जो है नीतीश कुमार के इस घाव पर चोट कर रही है और ये कह रही है कि नीतीश कुमार का उचित सम्मान जो है NDA में नहीं हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी के नेता जो है अनर्गल बयान दे रहे हैं और कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को साइडलाइन करने का प्रयास कर रहे हैं।
राष्ट्रीय जनता दल के नेता जब ये बातें बोलते हैं तो कहीं ना कहीं नीतीश कुमार के उस दर्द पे हाथ फेर रहे हैं जिस पर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बयान से दर्द हो रहा है। आप समझ लीजिए कि अगर ऐसा होता है, अगर लगातार भारतीय जनता पार्टी के नेता ऐसा अनर्गल बयान देते रहेंगे तो हो सकता है कि नीतीश कुमार जो है पलटी मार जाए, क्योंकि हम पहले भी ये बातें देख चुके हैं कि कई बार भारतीय जनता पार्टी के साथ नीतीश कुमार सरकार में आए और उसके बाद जब उनके नेताओं का अनर्गल बयान आने लगा तब नीतीश कुमार चुपके से पलटी मार गए और उसके बाद राजद के साथ जाकर सरकार बना लिए। हो सकता है कि ये मामला जो है फिर से दोहरा दिया जाए और हो सकता है कि नीतीश कुमार पाला बदल ले। लेकिन इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके अपनी राय हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।